माननिय सदस्यगन, कोई भी राष्ट्रो तेज गोती से तभी आगे बढ़ सकता है जोब ओ पुराने चुनोतियों का पुरा परास्त करते हुए आपने ज्यादा से ज्यादा उर्ज्या भविश्व निर्मान में लगाए पिछले दोस बर्षों में भारत ने राष्ट्रो हीत में एसे औने कारियों को पुरा होते हुए देखा है जिनका इंतिजार देश के लोगों को दोसोंकों से था राम मंदिर के निर्मान की आकांखा सदियों से थी आज ये सोज हो चुका है जामू कास्मिर से अर्टिकल 370 हटाने को लेकर संकाय थी आज वो इतिहास हो चुकी है इसी संक्सद ने तीन तलाक के विरूद कड़ा कानून बनाया है इसी संक्सद ने हमारे पोड़ोसी देशों से आये पिरित अलपसंखों को नागरीक देने वाला कानून बनाया मेरी सरकार ने वान देख वान टेंसों की भी लागू किया जिसका इंतिजा चारोद संकों से था वार ओपी लागू हने के बाद आप तक पूर्व स्वनिकों को लगबग एक लाग करोर रूपय मिल चुकी है भार्योतियो से नामे पहली बार चीप अब डिफेंस टाफ की निजुक्ती भी हुई है माननियो सदस्योगन उतकर्मनिपन्नित को पबंधु दास की अमर पंक्तिया अशिम राष्ट्र प्रेमिकी भावना का सदा संग्चार करती है उन्होंने कहा था मिशु मरो देओ ए देशो माटी रे देशो बासी चली जानतु पिठी रे देशो रो सोराज जो पत्थे जेत्ते गाडो पूरू तोहीं गोडी मरो मांग सो हडो और थात मेरा शरीर इस देख की माटी के साथ मिल जाए देश बासी मेरी पीठ पर से चलते चल जाए देश के सोराज पत्थ में जितनी भी खाईया है वे मेरी हाड मांग से पट जाए इन पंक्तियों में हमें कुत्तव्यों की पराकाष्टा देखती है राष्टो सर्वपरी का आदर्स सदिखाई देता है ये उपलब्धिया जो आज देख रहे हैं और बीते दोस बर्सों की साधना का विश्थार है हमें सभी बच्पन से गरीबी हटाओ के नारे सुनते आ रहे हैं आप हम जिवन में पहली बार बड़े प्यमानी पर गरीबी को दूर होने देख रहे हैं नीती आयोग के अनुसार मेरी सुरकर के एक दोसों के कार्यों काल में करीब 25 क्रोर देख बसी गरीबी से बाहर निकले हैं यह प्रते गरीब में नाया विश्वास जगाने वाली बात है जो 25 क्रोर लोगों की गरीबी दूर हो सकती है तो उसकी भी गरीबी दूर हो सकती है आज और्थो बेवस्ता के बिभी नो आयामों को देखें तो यह विश्वास बढ़ता है कि भारत से ही दिशा में तो था से ही निर्णोई लेते हुई आगे बढ़ रही है बीते दोस बर्सों में हमने भारत को फ्राजाइल फाइब से निकल कर टोप फाइब एकोनोमीज में सामिल होते देखा भारत का निर्याद करीब 450 बिलियोन डॉलर से बढ़कर 775 बिलियोन डॉलर से अधिक हो गया है पहली की तुलना में FDI दिगुना हुआ है खादी और ग्रामद्यों के उत्पादों की विक्री में चार गुना से अधिक की बुरुधी हुई है ITR फाइल करने वाले की संख्या करीब सोबा 3 क्रोर से बढ़कर लोग बोल सोबा 8 क्रोर हो चुकी है अब 78 दो गुना से भी कहीं अधिक है एक दोसक पहले देश में किबल कुछ सो स्टाटप थे जो आज बढ़कर 1 लग से अधिक हो गया साल में 94,000 कमपानिया रेजिस्टर हुई थी पिछले वर्स ये संख्या 1,60,000 तक पहुंच चुके बिसेंबर 2017 में 98,000,000 लोग GST देते थे आज इनकी संख्या 1,40,000,000 है 2014 से पहले के दोस बर्सों में लोग भोग 13 क्रोर बाहन बिके थे पिछले दोस बर्सों में देश बासियों ने 21 क्रोर से अधिक बाहन खरीदे हैं 2014 पंद्र में लोग भोग 2,000 इलेक्ट्रिक बाहन बिके थे जोबकि 2023 में डिसेंबर महातों की लोग भोग 15,000,000 इलेक्ट्रिक बाहन बिक चुके थे माननियों सदस्योगर बीते दोसक बे मेरी सरकार ने सूशासोन और पारिदर्शिता को हार बेवस्ता का मुख्यो आधार बनाया है इसी का परिणाम है कि हम बड़े अर्थिक सुधारों के साखी बने हैं इस दोरान देश को इन्सल्वेंसी एंड बेक रूप्टिक सी कोड मिला है देश को GST के रूप में एक देश एक टाक्स कानून मिला है मेरी सरकार ने माइक्रो इकनम की स्टाबिलिटी में भी सुनिस्चित की है दोस बस्तों में कापेक्स फाइब गुना बढ़कर दोस लाग क्रोर हो गया है साथी फिसिकाल डेफिसिट भी नियंत्रों भी में है आज हमारे फोरेक्स रिजर्फ सिक्सांडेट अरब डोलार से ज्यादा है आपारे बेंकिंग सिस्टम जो पहले बुरी तरह से चर्मराय था ओ आज दुनिया के सबसे मोजबूत बेंकिंग सिस्टम में से एक बना है बेंक का एन पिए जो कभी डबल डिगिट में होता था ओ आज लगभग चार प्रतिसोधी है मेक इन इंडिया और आत्मनीर पर भारत अभियान हमारी ताकत बन चुकी है भारत आज दुनिया का दुसरा सबसे वड़ा मोबाईल फोन निर्वान निर्याता है पिछले दोस्त एक दोसक के दोरान मोबाईल फोन मनुफेक्चरिंग में पांच गुना बढ़तरी हुई है पुछ साल पहले भारत खिलोना आयात करता था आज मेड इन इंडिया खिलोनेम निर्यात कर रहा है भारत का डिफेंस प्रोडक्शन एक ला क्रो रूपिया के पार पहुंच चुका है आज हार भारत्यों देश में बने एरक्राप्ट केरियार आई एनेस विक्रांट को देखकर गर्व से भरा हुआ है लड़ा को विमान तेजोस आप हमारी बायुसेना की ताकत बन रहे हैं सी टू नाइन फाइब ट्रांसपोर्ट एरक्राप्ट का निर्मान भारत में होने जा रहा है आधुनिक एरक्राप्ट इंजिन भी भारत में बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश और तामिलनाडु में डिफेंस कोरिडर का विकास हो रहा है मेरी सरकार ने डिफेंस सेक्टर में नीजी छेत्रों की भागी धरी सुनिश्चित की है स्पेस सेक्टर को भी हमारी सरकार ने जुबा स्टार्ट अप्स के लिए खोल दिया है